हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने channel P S tech digital में। फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग राजनीतिक विचारक को हम लोग पढ़ रहे हैं, L T T G T P G T के अकॉर्डिंग हम लोग चल रहे हैं, जिसमें हम लोगों का ये थामस हॉब्स का पार्ट ये फोर होगा और ये आपका लास्ट पार्ट होगा थामस हॉब्स का, जिसमें थामस हॉब्स के जो भी बच्चे विचार हैं उन सबको हम लोग इसमें कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में यदि पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए कोई भी वीडियो अपलोड हो। चलिए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आज का हम लोग टॉपिक है जो कि आपका थॉमस हॉब्स का पार्ट फोर है। तो फ्रेंड्स, हम लोग आज जो टॉपिक होगा आपका हॉब्स का संप्रभुता संबंधी विचार, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। इसके पहले जितने भी हम लोगों ने थॉमस हॉब्स से संबंधित विचार देखे हैं उन वीडियो को ज़रूर से आप लोग देख लीजिएगा, प्रीवियस वीडियो अपलोडेड है। तो चलिए देखते हैं हॉब्स का संप्रभुता संबंधी विचार। ठीक है, हॉब्स कहता है कि संप्रभु की उपाधि उस व्यक्ति को प्रदान करता है हॉब्स जिसे लोग अपने अधिकार हस्तांतरित करते हैं। और हॉब्स के सम-, संप्रभुता सिद्धांत का निष्कर्ष यह है कि हॉब्स राज्य को अपरिमित और असीमित संप्रभुता प्रदान करता है और इस कारण व्यक्तियों को सभी परिस्थितियों में राज्य के आदेशों का पालन करना अनिवार्य है। हॉब्स यहाँ पे संप्रभुता की उपाधि उसको उस व्यक्ति को प्रदान करता है जिसको आ, सारी शक्तियाँ उसको दे दी जाए और वह व्यक्ति के जितने भी आदेश होंगे सभी को पालन करना अनिवार्य होगा। हॉब्स का संप्रभुता संबंधी विचार कुछ इस प्रकार का है। आगे देखेंगे दूसरा पॉइंट हम लोग। हॉब्स के अनुसार संप्रभु शासक की शक्ति असीम है। हॉब्स के अनुसार जो संप्रभु की शासक की शक्ति है वह असीम है, उस पर कोई बाध्यकारी शक्ति उसके ऊपर दूसरी नहीं है। वह किसी भी लौकिक उत्तरदायित्व से बाध्य नहीं है। वह किसी भी अन्य कोई ईश्वरीय शक्ति हो जैसे लोग मानते हो या कोई अन्य कानून, उसके लिए वह बाध्य नहीं है। और उस संविधान, प्राकृतिक विधि या ईश्वरीय इच्छा का कोई भी प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। संप्रभु अपने विवेक के अनुसार ही कार्य करता है और किसी व्यक्ति को यह बताने का अधिकार नहीं है कि उसे क्या करना चाहिए अथवा क्या नहीं। हॉब्स कहता है कि संप्रभु को उन सारी वो सारी शक्तियाँ उसको असीमित रूप में प्राप्त है, जिससे वह जो भी नियम कानून बनाए उसे लोगों को मानना होगा। वह किसी और की इच्छा से कोई भी कार्य नहीं कर सकता है, ना ही उस पर कोई प्रतिबंध लगा सकता है। उसके सारे जो नियम होंगे उसे सभी लोगों को मानना अनिवार्य होगा, हॉब्स यह कहता है। आगे हम लोग देखते हैं, हॉब्स जिस संप्रभुता की बात करता है उसका आधार सामाजिक संविदा है।
हॉब्स ने जिस संप्रभुता की बात किया है उसमें सामाजिक संविदा को प्रमुख माना है, क्योंकि जो सामाजिक संविदा का मतलब एक प्रकार का सामाजिक अनुबंधन, एक प्रकार का समझौता, वही यहाँ पे बताया गया है। उसे यह संप्रभुता सामाजिक संविदा से ही प्राप्ति है, प्राप्त होती है। हॉब्स के जो संप्रभुता की शक्ति है उसे सामाजिक समझौता के द्वारा ही यह संविदा उसे प्राप्त हुई है और संविदा के फलस्वरूप अस्तित्व में आया। और उसका जो सम संप्रभु की जो शक्तियाँ हैं, जो एक नए लेवायथन की रचना होती है, वह संविदा के फलस्वरूप ही अस्तित्व में आया। यानी लोगों के बीच जब समझौता हुआ तभी वह अस्तित्व में आया। आगे वाले पॉइंट में देखते हैं हम लोग, लेवायथन एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शासक पूर्णतः निरंकुश है। लेवायथन जो उसके है, जिसे लोगों ने सारी अपनी शक्तियाँ उसे दे दी है, वह प्रभुत्व संपन्न शासक है, यानी कि सारी शक्तियाँ उसके पास है। जिस तरह का नियम बनाएगा वह उसी का मान्य होगा। लेकिन इसे देखा जाए तो यह एक प्रकार का निरंकुश तंत्र हो जाता है, क्योंकि उस पर किसी और का कोई भी अस्तित्व नहीं होता, उस पर किसी और का कोई नियम कानून बाध्यकारी उसके लिए नहीं होता है। उसको प्रत्येक कार्य न्यायपूर्ण है, उसके प्रत्येक कार्य न्यायपूर्ण है अथवा उसका आदेश ही कानून है। यानी कि लेवायथन का ही जो कार्य होगा वह उसको न्यायपूर्ण माना जाएगा और उसके जो आदेश होंगे वही उसके कानून माने जाएँगे। इस तरह से लेवायथन में हॉब्स कहता है। संप्रभु शासक का कोई कार्य अवैधानिक नहीं हो सकता, क्योंकि वह स्वयं समस्त विधियों का स्रोत है। हॉब्स कहता है कि संप्रभु शासक का कोई भी वैधानिक नहीं हो सकता है, क्योंकि उसके पास जो है समस्त शक्तियों का जो स्रोत, विधियों का स्रोत क्या है, समस्त शक्तियां ही है। यानी वह यह कहने का प्रयास कर सकता, कर रहा है कि यहाँ पे जो भी शक्तियाँ होंगी वह संप्रभु के द्वारा जो भी नियम कानून बनाए जाएंगे वही उसकी समस्त शक्तियाँ होंगी और उसके ऊपर किसी और का नियंत्रण नहीं होगा। आगे हॉब्स कहता है कि व्यक्तियों के लिए कानून का निर्माण करने की एकमात्र शक्ति संप्रभु के पास है। हॉब्स कहता है कि व्यक्तियों के कानून का निर्माण करने के लिए जो एकमात्र शक्ति होगी वह संप्रभु के पास होगी। चूँकि हॉब्स से पहले बोदा संप्रभुता, संप्रभुता को समस्त विधेयात्मक कानूनों का स्रोत की धारणा का प्रतिपादन कर चुके थे, लेकिन हॉब्स से पहले जो बोदा थे उन्होंने संप्रभुता संबंधी जो भी विधेयात्मक कानून थे उसकी जो धारणा थी उसको उसने प्रतिपादन कर दिया था। कौन? बोदा। ये आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि संप्रभुता के संबंधी किसने, किसका जो विचार है महत्वपूर्ण माना जाता है, तो वह बोदा का माना जाता है। उसी बात को यहाँ पे कहा गया है। लेकिन हॉब्स ने उसे अधिक स्पष्ट और सुनिश्चित बना दिया तथा उसके ऊपर से उन सभी सीमाओं को हटा दिया जो कि बोदा ने उसके ऊपर लगा दी थी। बोदा ने संप्रभुता के ऊपर जो भी सीमाएँ बांधी थी उसको दी थी, उस पर कुछ नियंत्रण कानून उसके लिए बनाए थे, लेकिन हॉब्स ने क्या किया, ये सभी कानून और बंदिशों के उसके ऊपर से हटा दिया और यह क्या हो जाता है, एक प्रकार का निरंकुश शासक बन जाता है। हॉब्स के संप्रभुता संबंधी विशेषताएँ, हॉब्स का जो संप्रभुता संबंधी विचार है उसकी कुछ विशेषताएँ हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। संप्रभु को असीमित अधिकार प्राप्त है और वह सर्वशक्तिमान है, उसकी शक्ति निरपेक्ष है। संप्रभु कानूनों का निर्माण करता है तथा उसका व्याख्याता भी है। संप्रभु का जन्म संपदा से होता है, अतः उसके ऊपर कोई संवैधानिक बंधन नहीं है। यानी इस पॉइंट में यह आ, कहा गया है कि जो संप्रभु है उसको असीमित अधिकार हैं, उसकी जो शक्तियाँ हैं असीमित हैं, वह सबसे ज़्यादा सर्वशक्तिमान है, वह निरपेक्ष है, वह किसी के पक्ष में नहीं हो सकता। संप्रभु के कानून का जो निर्माण होगा, उस निर्माण का जो व्याख्याता होगा वह खुद ही संप्रभु होगा। संप्रभु का जो जन्म हुआ है, लोगों के संविधान संबंधी जो समझौता हुआ है उसी के माध्यम से इसके संप्रभु का जन्म यानी लेवाथन का जन्म हुआ है और कहता है कि जिसके ऊपर कोई संवैधानिक बंधन नहीं होगा। आगे हम लोग देखते हैं, प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति के पास जो कुछ था उस पर उसका आधिपत्य था, किंतु उसके ऊपर कोई अधिकार तथा स्वामित्व न था। संपत्ति का निर्माण कानूनी अधिकार का श्रेय राज्य के उत्पत्ति के बाद संप्रभु को है। उस कारण सॉरी इस कारण संपत्ति का सृष्टिकर्ता होने के कारण संप्रभु जब चाहे राज्य हित में उसे वापस ले सकता है तथा कर आदि लगाने के लिए जनता को सहमति लेने की आवश्यकता नहीं है। वह यह कहता है कि प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति के पास जो कुछ था उसका उस पर आधिपत्य था, किंतु उसके ऊपर कोई अधिकार नहीं था। और संपत्ति का निर्माण जो है यानी कि कानूनी का जो श्रेय, कानूनी अधिकार का जो श्रेय है वह राज्य के उत्पत्ति के बाद संप्रभु को है। मतलब वह कहता है कि जो भी अधिकार होंगे कानूनी संबंधी वह संप्रभु के पास होंगे। इस कारण संपत्ति जो होगी सृष्टिकर्ता होने के कारण संप्रभु को जो चाहे राज्य हित में करने का अधिकार है, वह राज्य हित में कुछ भी कर सकता है। ये उसे उसके पास लेवायथन यानी कि संप्रभुता में सारी शक्तियाँ विद्यमान हैं और यह कर आदि कर लगा सकता है, कोई बंधन जनता के ऊपर लगा सकता है, इस पे उसको किसी से इजाज़त लेने की आवश्यकता नहीं है। आगे हम लोग देखते हैं, संप्रभु ही न्याय का स्रोत है तथा दूसरे देशों से युद्ध अथवा संधि करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में पूरी तरह से स्वतंत्र है। इन सब के लिए उसे किसी की अनुमति या आदेश लेने की आवश्यकता नहीं है। हॉब्स कहता है कि संप्रभु न्याय, जो संप्रभु होगा वही न्याय का स्रोत होगा। दूसरे देशों के से युद्ध अथवा संधि करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में पूरी तरह से वह स्वतंत्र है, यानी किसी दूसरे देश से युद्ध करना हो या संधि करना हो तो वह अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र पे वह खुद ही करेगा, वह स्वतंत्र है, इसके लिए किसी से उसको आज्ञा लेने की आवश्यकता नहीं है।
यह बताने का प्रयास करता है इस पॉइंट में हॉब्स। आगे हम लोग देखते हैं हॉब्स संप्रभुता की एक विशेषता यह है कि संप्रभु के अधिकार अपरिवर्तनीय, अस्थानांतरीय और अदेय हैं। संप्रभुता अविभाज्य है। संप्रभुता के प्रयोग में किसी को भागीदार नहीं बनाया जा सकता। ऐसा करने से संप्रभुता नष्ट हो जाएगी। हॉब्स कहता है कि जो संप्रभुता की विशेषता में जो उसके पास अधिकार हैं वह अपरिवर्तनीय अपरिवर्तनीय यानी कि उसको परिवर्तित नहीं किया जा सकता, इसे किसी दूसरे को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता। यह क्या है? अदेय है, यानी कि दिया नहीं जा सकता किसी को, क्योंकि संप्रभु जब किसी को दे दिया जाए तो यानी कि वह संप्रभु क्या हो गया, उस व्यक्ति से छोटा हो गया। यहाँ हॉब्स कहता है कि संप्रभु अदेय है, किसी को दिया नहीं जा सकता, तभी यह संप्रभु सबसे ऊपर है। यानी हम किसी चीज़ को देंगे तो उस चीज़ का महत्व हमसे कम हो जाएगा, देने वाले का महत्व अधिक हो जाएगा। इसलिए हॉब्स कहता है कि जब संप्रभु ही सब कुछ है तो यह किसी को दी नहीं जा सकती। और क्या है, ये अविभाज्य है, इसको बांटा भी नहीं जा सकता है कि यहाँ पर संप्रभु आपके पास रहेगी, संप्रभु आपके पास रहेगी, कुछ लोगों के पास और कुछ लोगों के पास, यानी कि इसको बांटा नहीं जा सकता। संप्रभुता के प्रयोग में किसी को भागीदार नहीं बनाया जा सकता, यानी कि इसको प्रयोग करने के लिए, संप्रभुता को प्रयोग करने के लिए किसी और को उसमें भागीदार नहीं बनाया जा सकता, उसकी सहमति नहीं ली जा सकती। ऐसा हॉब्स कहता है। कहता है कि यदि ऐसा किया जाएगा तो वहाँ पे संप्रभुता नष्ट हो जाएगी। संप्रभुता के बारे में हॉब्स का कुछ इस प्रकार का विशेषताएँ थी। आगे हम लोग देखते हैं विशेषताओं के बाद कुछ उसकी आलोचनाएँ भी हैं। देखते हैं पहला पॉइंट, हॉब्स द्वारा प्रतिपादित संप्रभुता सिद्धांत की आलोचना भी की गई है, क्योंकि कोई भी वास्तविक संप्रभु ऐसी निरंकुश शक्ति या नहीं रखता है। आ, इसमें यह बताने का प्रयास किया गया है कि कोई भी ऐसी वास्तविक संप्रभु जो होगी जो कि निरंकुश शक्ति अपने पास नहीं रख सकता, यानी कि जो चाहे मन चाहे अपने से नियम कानून बनाए, इस तरह की शक्ति किसी को नहीं दी जा सकती। इस तरह से उसकी यह आलोचना की गई है। दूसरे पॉइंट में हम लोग देखते हैं हॉब्स भी यह कहता है कि कहता है लेकिन वह यह निर्धारित करना चाहता है कि संप्रभु या शासक के पास कौन-कौन सी शक्तियाँ हो, होती हैं। हॉब्स भी इस चीज़ को मानता है, लेकिन वह ये भी निर्धारित करता है कि संप्रभु के पास यानी शासक के पास किस प्रकार की शक्तियाँ होनी चाहिए। आगे वाले पॉइंट में हम लोग देखते हैं हॉब्स के संप्रभुता की धारणा में एक गंभीर दोष यह है कि एक ओर तो वह संप्रभु की सर्वोच्चता का प्रतिपादन करता है, दूसरी ओर वह प्रत्येक व्यक्ति को उसकी आज्ञा का उल्लंघन अवज्ञा का अधिकार देता है। इसमें इस पॉइंट में यह बताने का प्रयास किया गया है कि संप्रभुता के संप्रभु की जो सर्वोच्च शक्तियाँ हैं वह उस संप्रभु जो होगा वो खुद ही सर्वशक्तिमान है, दूसरे को इसमें भागीदारी नहीं बनाया गया है। और ये भी कहा गया है कि लोग आज्ञा का जो उल्लंघन या अवज्ञा का अधिकार भी देता है लोगों को। लोगों को यह कहता है कि आप यदि कुछ गलत हो रहा है तो आप उसकी अवज्ञा कर सकते हैं, उल्लंघन कर सकते हैं, हस्तक्षेप भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये दोनों चीज़ें एक जगह फिट नहीं हो सकती। जब संप्रभु ही सब कुछ है तो वहाँ पे किसी के उल्लंघन करने की कोई बात ही नहीं आ होगी, क्योंकि उसके सारे अधिकार जो होंगे संप्रभु के पास होंगे और संप्रभु जो चाहेगा वैसा लोगों को करना पड़ेगा। आगे हम लोग देखते हैं, यदि राजा या शासक उसे अपने आप को मारने, घायल करने, आक्रमण करने की आज्ञा दे जिसके बिना वह जीवित नहीं रह सके, यदि व्यक्ति के जीवन रक्षा का प्रश्न है या उसके जीवन को खतरा है तो वह संप्रभु की अवज्ञा कर सकता है, क्योंकि संप्रभु का प्रमुख कर्तव्य व्यक्ति के जीवन की रक्षा करना है। हॉब्स कहता है कि यदि अपने आप को मारने, घायल करने या आक्रमण करने की आज्ञा दे अपने आप को, या जीवित न रह सके, यदि व्यक्ति जीवन की रक्षा का यह प्रश्न यदि हो जाता है उसके जीवन रक्षा संबंधी, तो वह क्या करेगा, तो वह अवज्ञा भी कर सकता है उस नियम कानून का। ठीक है, इस तरह से हॉब्स कहता है, क्योंकि वह कहता है कि संप्रभु का जो कर्तव्य होगा वह लोगों के जीवन की रक्षा करना है। यदि वो जीवन की, लोगों के जीवन की रक्षा ही नहीं होगी तो फिर संप्रभुता ही कहाँ उस पर होगी। इसलिए कहता है कि लोग अपने जीवन रक्षा के लिए अवज्ञा कर सकते हैं, लेकिन सारे नियमों का उल्लंघन नहीं कर सकते हैं। आगे देखते हैं हम लोग, इस प्रकार हॉब्स संप्रभुता को पूर्ण, अविभाज्य, असीमित और अदेय मानता है, लेकिन उसके द्वारा निरंकुश संप्रभुता या निरंकुश राजतंत्र का समर्थन इस कारण करता है क्योंकि वह इसे सुरक्षा तथा व्यक्ति के कल्याण के लिए आवश्यक मानता है। इन सब में यदि आ, सारे पॉइंट में हम लोग देखते हैं तो हॉब्स का जो संप्रभुता है वह क्या है, अविभाज्य, असीमित है, अदेय है, मतलब किसी को दिया नहीं जा सकता। लेकिन इसके कारण क्या हो जाता है, जो संप्रभुता होती है वह निरंकुश हो जाती है, निरंकुश राजतंत्र में वह परिवर्तित हो जाती है और इसे सुरक्षा तथा व्यक्ति के कल्याण के लिए वह आवश्यक मानता है। कहता है कि यदि ऐसा नहीं होगा तो व्यक्ति की सुरक्षा नहीं हो सकती और उसका कल्याण नहीं हो सकता। हॉब्स का यह मानना है। आगे हम लोग देखते हैं हॉब्स के व्यक्तिवादी संबंधी विचार। तो व्यक्ति हॉब्स को हम लोग व्यक्तिवादी संबंधी विचारों के यदि अकॉर्डिंग देखते हैं तो उसके विचारों को कुछ राजनीतिज्ञों ने कुछ इस प्रकार से व्यवस्थित करके बताया है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे सेबाइन के अनुसार कि हॉब्स के जो व्यक्तिवादी संबंधी विचार हैं वह किस प्रकार से देखते हैं। सेबाइन के अनुसार लॉक का पूर्वगामी होने के चलते हॉब्स को पहला दार्शनिक माना जाता है। सेबाइन कहते हैं कि लॉक का मतलब पूर्वगामी होने के कारण उसे क्या कहा जाता है, पहला दार्शनिक माना जाता है।
सेबाइन के अनुसार, जिसके दर्शन में व्यक्तिवाद का आधुनिक तत्व मिलता है और कहते हैं कि उसके दर्शन में क्या है, व्यक्तिवाद का जो आधुनिक तत्व है वह हमें देखने को मिलता है। यहीं पे वेपर एक राजनीतिज्ञ हैं, वे कहते हैं सबसे बड़ा निरपेक्षवादी के रूप में प्रायः चित्रित हॉब्स राजनीतिक चिंतन के इतिहास में शायद सबसे बड़ा व्यक्तिवादी है। वेपर कहते हैं कि यदि देखा जाए निरपेक्षवादी के रूप में सबसे बड़ा तो ये हॉब्स ही है, जो कि सबसे बड़ा एक प्रकार का व्यक्तिवादी विचारक है। आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट में, संप्रभु की असीम और निरपेक्ष शक्ति के सिद्धांत से जुड़े हुए हॉब्स ने वस्तुतः शासक की निरपेक्षता और सर्व शक्ति को प्रधानता नहीं दी है। यहाँ पे हॉब्स का जो संप्रभु की असीम और निरपेक्ष शक्ति के सिद्धांत के जुड़े होने के कारण हॉब्स ने जो शासक की निरपेक्षता और सर्वशक्ति को प्रधानता नहीं दिया है, मतलब शासक को वो सब कुछ नहीं दिया है, क्योंकि कहीं कहीं ये कहता है कि संप्रभु ही सब कुछ होगी और कहीं पे ये भी कहता है कि लोग अपने जीवन रक्षा के संबंधी यदि कोई प्रश्न है तो उसकी अवज्ञा कर सकते हैं। आगे हम लोग देखते हैं हॉब्स के व्यक्तिवाद को निम्नलिखित बातों से समझा जा सकता है। तो देखते हैं हम लोग हॉब्स के जो व्यक्तिवाद है किन आ, बातों से हम उसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो आइए देखते हैं हॉब्स के संपूर्ण दर्शन में व्यक्तिवाद की व्याप्ति, यानी कि जो उसके संपूर्ण दर्शन उसमें व्यक्तिवाद किस प्रकार से व्याप्त है। तो पहला पॉइंट हम लोग देखेंगे, व्यक्तिवाद मनुष्यों के सामूहिक जीवन और सामाजिक कल्याण के विरुद्ध प्रत्येक मनुष्य को पृथक पृथक इकाई के रूप में देखते हुए हर व्यक्ति की इच्छा तथा स्वतंत्रता पर जोर देता है। हॉब्स व्यक्तिवाद मनुष्य के सामूहिक जीवन है और सामाजिक कल्याण के विरुद्ध प्रत्येक मनुष्य को अलग अलग, ठीक है, इकाई के रूप में देखता है। मतलब कहता है कि जो भी लोग होंगे उनका जो आ, जो भी अधिकार होगा वह अलग अलग होगा, अलग अलग होगा। हर व्यक्ति को अपना अलग अलग अधिकार रखने का अधिकार है। और कहता है इच्छा तथा स्वतंत्रता पर जोर देता है और कहता है कि लोगों की उनकी जो इच्छा होगी, स्वतंत्रता होगी, वे ही उसके लिए अपना अधिकार उसको देता है। आगे हम लोग देखते हैं हॉब्स ने अपना दर्शन उस प्राकृतिक अवस्था से प्रारंभ किया है जिसमें व्यक्ति पृथक पृथक रहते थे। हॉब्स ने अपना प्राकृतिक अवस्था वहाँ से प्रारंभ किया था जब लोग प्राकृतिक अवस्था में अलग अलग रहते थे, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते थे, तभी से वह अपने दर्शन को अपने प्राकृतिक दर्शन की अवस्था मानता है। आगे हम लोग देखते हैं हॉब्स के समझौते में व्यक्ति ही सर्वमान्य है। हमने देखा कि हॉब्स ने जो समझौता संबंधी विचार दिया उसमें जो व्यक्ति है वही सर्वप्रधान होता है, क्योंकि वही आपस में क्या करते हैं, समझौता करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति से प्रत्येक व्यक्ति के साथ समझौते किए हैं। जैसा कि हम लोगों ने आगे भी देखा कि जो इसके समझौता संबंधी विचार था उसमें यह बताया था कि प्रत्येक व्यक्ति ने एक दूसरे के साथ आपस में समझौता किया है, तब जाके क्या हुआ है, संप्रभुत्व का निर्माण होता है, यानी कि लेवाथन का वहाँ पे निर्माण होता है। आगे हॉब्स कहता है संप्रभु को समझौते में शामिल न करके अपने व्यक्तिवाद को प्रश्रय दिया। उसने कहा है अपने संप्रभुता में समझौते को शामिल नहीं शामिल नहीं किया है और जिसके कारण उसके व्यक्तिवाद का जन्म होता है। दूसरा पॉइंट देखेंगे हम लोग, समाज और राज्य व्यक्तिगत उद्देश्य के साधन। व्यक्तिवादी हॉब्स ने समाज और राज्य की व्यक्तिगत उद्देश्य का साधन माना है। उसके दर्शन में उद्देश्य व्यक्ति है, न कि समाज या राजा। राज्य उसके कानून तभी तक औचित्य रखते हैं जब तक वे व्यक्तियों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। हॉब्स यहाँ पे कहता है कि समाज और राज्य को व्यक्तिगत उद्देश्य का साधन बताता है और कहता है कि उसके दर्शन में उद्देश्य व्यक्ति है। कहता है कि जो उसके दर्शन होगा, जो भी होगा, उसमें व्यक्ति होगा, न कि समाज और राज्य होगा, क्योंकि राज्य का कार्य जो होगा कानून तक ही उसे रखता है, जो कि व्यक्तियों की सुरक्षा के लिए बनाए गए हैं। आगे वाले पॉइंट में हम लोग देखेंगे सुरक्षा के लिए व्यक्तियों को क्रांति का अधिकार, यानी कि हॉब्स कहता है कि व्यक्ति जो होंगे अपनी सुरक्षा के लिए उन्हें कुछ क्रांति करने का अधिकार भी होगा। तो किस प्रकार से होगा देखते हैं हम लोग। हॉब्स का राजनीतिक दर्शन व्यक्तियों को अपने जीवन की सुरक्षा के लिए संप्रभु के विरुद्ध क्रांति का अधिकार प्रदान करता है। हॉब्स का संप्रभुत्व तक वैध है जब तक वह राज्य के व्यक्तियों को सुरक्षा देता है। हॉब्स यह कहता है कि राजनीतिक दर्शन में अपने व्यक्तियों को अपने जीवन की सुरक्षा के लिए संप्रभु के विरुद्ध विरोध करने का भी उनके प्रति जो है क्रांति का अधिकार होगा। वह कहता है, हॉब्स कहता है कि प्रभु संप्रभुत्व तब तक वैध माना जाएगा जब तक कि वह व्यक्तियों की सुरक्षा करेगा। यदि वह व्यक्तियों की सुरक्षा नहीं करेगा तो उसे वैध नहीं माना जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं राज्य में केवल संप्रभु संप्रभु और व्यक्ति। वह कहता है कि राज्य में केवल संप्रभु और व्यक्ति किस प्रकार से होंगे, तो आइए देखते हैं इसमें हम लोग। हॉब्स का व्यक्तिवाद इस बात से होता है कि उसके राज्य में संप्रभु और व्यक्तियों के अतिरिक्त किसी भी अन्य सत्ता को स्वीकृति नहीं मिलती है। हॉब्स के व्यक्तिवाद इस बात पे अधिक जोर देता है कि उसके राज्य में जो संप्रभु और व्यक्तियों होंगे उनके अलावा कोई अन्य सत्ता और स्वीकृति नहीं होगी। अगले पॉइंट में बताया गया है व्यक्ति अलग-अलग अपनी इच्छाओं से प्रेरित होते हैं, जिन्हें शासन और नियंत्रण में बांधने वाली शक्ति संप्रभु है जो स्वयं एक व्यक्ति है। हॉब्स कहता है कि व्यक्ति जो होते हैं अपनी अलग-अलग इच्छाओं से क्या होते हैं, प्रेरित होते हैं, जिसको शासन और नियंत्रण में बांधने के लिए जो शक्ति होती है वह संप्रभु होती है, जो कि एक व्यक्ति के अंदर निहित होती है।
पाँचवें पॉइंट में बताया गया है आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप, यानी कि आर्थिक क्षेत्र में जो व्यक्ति होंगे किस प्रकार से हस्तक्षेप कर सकते हैं। आधुनिक युग के व्यक्तियों ने आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप की नीति का समर्थन किया। इस नीति की व्यक्तिवादी कसौटी पर भी हॉब्स का राजनीतिक दर्शन खरा उतरता है। हॉब्स ने स्पष्ट किया है कि उसके राज्य में व्यक्तियों को खरीदने, बेचने, आर्थिक संविदा करने तथा निवास स्थान, भोजन और जीवन का व्यवसाय चुनने का अधिकार रहेगा। हॉब्स कहता है अपने आर्थिक क्षेत्र में के विचार में कि जो भी व्यक्तियों को खरीदने या बेचने, आर्थिक संविदा करने, निवास स्थान, भोजन, जीवन और व्यवसाय करने के जो अधिकार होंगे उसे ये प्राप्त होंगे। आगे वाले पॉइंट में हम लोग देखते हैं, अतः उसने आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप की नीति का विचार दिया है। मतलब कहा है कि जो आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप की नीति होगी यह लोगों को प्राप्त होगी। आधुनिक व्यक्तिवादियों के विचार से यह पूर्णतः मिल, जो आधुनिक समय में हमारे विचारक हैं उनके इस विचार से ये विचार मेल खाता है। देखते हैं कुछ आलोचनाएँ भी की गई हैं। देखते हैं किस प्रकार से इसकी आलोचना की गई है। आलोचकों के अनुसार हॉब्स ने अपने राजनीतिक दर्शन में जानबूझकर व्यक्तिवादी तत्वों को प्रश्रय नहीं दिया है। वह एक सर्वसत्तावादी राज्य की रचना करना चाहता था। आलोचक कहते हैं कि हॉब्स ने अपने राजनीतिक दर्शन में जानबूझकर व्यक्तिवादियों तत्वों को प्रधान नहीं दिया है, यानी व्यक्तिवादी के जो तत्व होंगे उसको प्रधान नहीं दिया है, क्योंकि वह सर्वसत्तावादी राज्य की रचना करना चाहता था। दूसरे में आलोचक कहते हैं कि हॉब्स का व्यक्तिवाद आलोचकों के मत में उसके भौतिकवाद का परिणाम है, न कि एक राजनीतिक विषय के रूप में व्यक्ति में दिलचस्पी का है। तीसरे पॉइंट में बताया गया कि हॉब्स को व्यक्तिगत प्रशंसा और उल्लेख का पात्र तब माना जाता है जबकि हॉब्स द्वारा मानव स्वभाव के चित्रण के सिलसिले में कुछ महान गुणों का विवरण दिया जा दिया गया होता, लेकिन हॉब्स ने मनुष्य अथवा व्यक्ति को सदैव स्वार्थ, झगड़ालू, अहमवादी तथा महत्वाकांक्षी माना है। आलोचक कहते हैं कि हॉब्स का जो व्यक्तिवादी विचार है उसमें व्यक्तिगत प्रशंसा और उल्लेख का पात्र तब तक माना जाता है जब तक वह उसके ऊपर कोई शक्ति या नियंत्रण हो। लेकिन यदि देखा जाए तो हॉब्स हमेशा सदैव ऐसे व्यक्तियों का समर्थन करता है जो स्वार्थी हैं, झगड़ालू हैं और अहमवादी और महत्वाकांक्षी हैं। आगे हम लोग देखते हैं, इन सभी टॉपिकों को पढ़ने के बाद यदि हम हॉब्स का मूल्यांकन करते हैं तो कुछ आ, हमारे पास इस तरह के पॉइंट आते हैं। देखते हैं पहला पॉइंट, कुछ आलोचनाओं के बावजूद हॉब्स के व्यक्तिवाद के महत्व को कम नहीं किया जा सकता।
मूल्यांकन के तौर पर देखते हैं कि यदि कुछ आलोचनाओं को यदि हम छोड़ दें तो उसके व्यक्तिवाद के जो महत्व है उसको हम कम नहीं कर सकते हैं। दूसरे पॉइंट में बताया गया है उसने व्यक्तियों कुछ व्यक्तियों कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्रों में स्वतंत्रता और अधिकार प्रदान किया, उसका संपूर्ण राजनीतिक दर्शन व्यक्ति प्रधान हो जाता है। यानी कि उसने क्या किया है, व्यक्तियों और कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्रों में स्वतंत्रता और अधिकार तो प्रदान किया है, इसलिए यह क्या हो जाता है, संपूर्ण राजनीतिक दर्शन एक व्यक्ति प्रधान हो जाता है। अतः कहा जा सकता है कि अपने जीवन में सदैव भयभीत रहने वाले तथा सदैव सुरक्षा खोजते रहने वाले हॉब्स ने अपने सिद्धांत की रचना वैयक्तिक वैयक्तिक ताने बाने से की है। इस दृष्टि से वह एक महानतम व्यक्तिवादी है। इसलिए हम यदि देखें तो जो हॉब्स है वह सदैव भयभीत रहने वाले तथा सदैव सुरक्षा खोजने वाले व्यक्तियों के बीच में क्या किया है, आ, एक समझौता का विचार दिया है जो कि व्यक्तिगत ताने बाने की है। और इस दृष्टि से यदि हम देखते हैं कि जो हॉब्स है वह एक महानतम व्यक्तिवादी के रूप में दिखता है। आइए देखते हैं कुछ जो उसकी पुस्तक है लेवायथन, ठीक है, कहीं कहीं आपको लेवियाथन लिखे लिखा हुआ मिलेगा, कहीं कहीं लेवायथन, तो सेम उसी की पुस्तक का ये नाम है। कहीं कहीं अगर लेवायथन या लेवियाथन तो ये कोई अलग पुस्तक नहीं है, उसी की ये पुस्तक है। देखते हैं कुछ अन्य तथ्य लेवायथन से संबंधित। यह फ्रांसीसी गोल्डाफिन को समर्पित है। तो जे जो लेवायथन पुस्तक है जिसने जिसे हॉब्स ने लिखा है वह गोल्डाफिन को समर्पित पुस्तक है। यह अंग्रेजी की सर्वश्रेष्ठ रचना है। यह अंग्रेजी की सर्वश्रेष्ठ रचना है ऐसा माइकल ऑक्सॉट कहते हैं। लेवायथन के बारे में माइकल ऑक्साट कहते हैं कि यह अंग्रेजी की क्या है, सबसे सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ रचना है। वहीं सी वाहन कहते हैं लेवियाथन समस्त कानून व्यवस्थाओं को निष्फल बना देती है। इस प्रकार से सी वाहन का वक्तव्य है। आगे देखते हैं हम लोग व्हाइट हॉल महोदय क्या कहते हैं लेवियाथन के बारे में। सांप के समान जहर से भरी हुई है। व्हाइट हॉल कहते हैं कि यह जो पुस्तक है सांप के समान जहर से क्या है, भरी हुई है। और कहते हैं विद्रोही की प्रश्नोत्तरी है। और यह भी कहते हैं कि यह क्या है, विद्रोही की एक प्रकार से प्रश्नोत्तरी है। वहीं ब्रेम हिम कहते हैं यह कुत्तों का तमाशा है। क्या कहते हैं इस पुस्तक को यह कुत्तों का एक प्रकार का तमाशा है। इस तरह का वक्तव्य ब्रे ब्रेम हिम का है। देखिए ये जो आ, इस पुस्तक के विषय में जिन लोगों ने अपना कथन दिया है यह बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह पूछ दिया जाता है एग्जाम में कि लेवियाथन के बारे में यह कथन किसका है। तो इसे आप लोग ज़रूर से आ, नोट कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप लोग इसे याद कर सकें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोगों ने लेवी हॉब्स से संबंधित जितने भी टॉपिक थे बचे हुए उसको हम लोगों ने कवर कर लिया है। फिर भी यदि कुछ बचेंगे तो जब हम लोग तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो उसमें सभी टॉपिकों को हम लोग कवर कर लेंगे। तो मुझे लगा लगता है कि फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगले वीडियो में तब तक मिलते हैं। धन्यवाद, थैंक यू.